देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास सुनिन्दा ख़बरे वो भी मेरे साथ मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने सेक्स टूरिजम रैकेट का भंडा फोड करते हुए दो लोगों को गिरफतार किया है परियेटकों से संपर्क कर ये टिम वांचित स्तानों पर पहुँचती थी कई लोग खुद संपर्क करके भी इन्हें बुलाते थे ऐसे ही बुलावे पर इन्हें गोवा भेजा जा रहा था उधर ड्रक्स केस में फसे शारुक खान के बेटे आरियन खान के मामले को लेकर गीतकार जाविद अहतर ने कहा है कि अपने हाई प्रोफाइल मिजास के कारण हिंदी सिनेमा उद्योग जांच के दाइरे में है और उसे इसकी कीमत चुकानी पड़ती है इस बीच मुंबई के लोकमान्य नगर निवासी 26 वर्षी युवती के साथ सामोहिक दुशकर्म का मामला सामने आया है युवती की शिकायत पर उसके प्रेमी सहित कुल चार लोगों के खिलाफ मामला दर्च किया गया है बात राजनिदी की करे तो प्रदेश कॉंग्रेस प्रवक्ता सचिन सामत ने पत्स से इस्तिफा दे दिया है बताये जा रहा है कि प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्षा नाना पटोले ने अपने करीबी प्रवक्ता अतुल लोंडे को प्रदेश कॉंग्रेस का मुख्य प्रवक्ता बना दिया है एहम खबर ये भी है कि क्रूस ड्रक्स पार्टी मामले में गिरफतार आरियन खान की जमानत आवेदन पर नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की विशेच अधालत चुक्रवार को प्रवक्ता फैसला सुनाएगी इसके बाद तैय होगा कि आरियन आगे भी जेल में रहेंगे या फिर उन्हें जेल से चुट्टी मिल जाएगी प्रदेश के इन पाज बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने सेक्स टूरिजम रैकेट का भंडा फोड करते हुए दो लोगों को गिरफतार किया है पुलिस ने इस कारवाई के दोरां दो पीडिताओं का रेस्क्यू भी किया जानकरी के मताबिक एक साथी के साथ सेक्स टूरिजम रैकेट चलाने वाले एक महिला के बारे में सूचना मिलने के बाद पुलिस ने मुंबई हवाई अड्डे पर ग्राहकों के रूप में पुलिस अधिकारियों के साथ जाल बिचाया और तिन महिलाओं को पकड लिया दरसल खुफिया जानकरी मिली थी कि सेक्स रैकेट टीम गोवा जा रही है पुछताच करने पर अधिकारियों को मुख्य आरोपी के बारे में पता चला जो प्रस्थान द्वार में प्रवेश कर गया था और उसने खुद से बोर्डिंग पास प्राप्त कर लिया था CISF और एरपोर्ट पुलिस की मदद से मुख्य आरोपी को पकड़ लिया गया उसे पूछताच के लिए हिरासत में लिया गया है जहाँ उसने अपना जुर्म कबूल कर लिया बाद में उसे एक अदालत के सामने पेश किया गया जिसमें एक दिन की पुलिस हिरासत की अनुमती दी आरोपी उसे पता चला कि परियाटकों से संपर्क कर ये टीम वांचित स्तानों पर पहुँचती है कई लोग खुद संपर्क करके भी इने बुलाते हैं ऐसे ही बुलावे पर इन्हें गोवा भीचा जा रहा था ड्रक्स के इस मामले में फसे शारुक खान के बेटे आरियन खान के मामले को लेकर गीतकार जाविद अक्तर का रियक्शन सामने आया है उन्होंने अपने बयान में कहा है कि अपने हाई प्रोफाइल मिजास के कारण हिंदी सिनेमा उद्योग जांच के दाइरे में है और उसे इसकी कीमत भी चुकानी पड़ती है चेंज मेकर्स नाम की गिदाब के लॉंच इवेंट पे मौज़ुद जाविद अक्तर ने शारुक और आरियन का नाम लिये बिना उनका समर्थन किया इवेंट पे ये पूछने पर कि क्या उन्हें ऐसा लगता है कि बॉलिवुड को लगातर निशाना बनाया जा रहा है पत्थर उचालने का किसी के पास वक्त नहीं है जाविद ने कहा कि पोर्ट पर पकड़े गए एक बिलियन डॉलर के कोकिन को लेकर कहीं एक भी हेडलाइन नहीं पड़ी मगर एक दशमलों तीस लाग का चरस या गांजा पकड़ा गया है तो एक नैशनल न्यूस बन गई है पांचवे या चटे पेच पर खबर छब जाया करती है और फिर कहा जाता है कि हम इस पोर्ट पर जहाजी नहीं आने देंगे अरे जो मिला है उसके बारे में तो पहले बात करो लोकमान्यन अगर निवासी 26 वर्षे युवती के साथ सामोहिक दुशकर्म का मामला सामने आया है युवती की शिकायत पर कासरवडवली पुलिस ने उसके प्रेमी सहित कुल चार लोगों के खिलाव सामोहिक दुशकर्म, धोका धड़ी और मारपिट का मामला दर्च किया है पुलिस के नुसर महिला एक बार में वेटर है, बताया गया है कि 2019 में वह गोविंद राजभर नामक युवक के सामपर्क में आयी थी राजभर से उसकी नस्दी की बढ़ी, तो राजभर ने उसके साथ शादी करने का वादा किया आरोपे की राजभर ने फ्लाट खरिदने के नाम पर 7.5 लाक रुपे और कुछ गहने युवती से लिये थे इसी दोरान राजभर ने उसके साथ शारी रिक संबंद बनाय और चोरी छिपे उसका अशलिल वीडियो बना लिया राजभर ने वीडियो वाइरल करने की धमकी दी उसके साथ उसने और उसके दोस्तों ने दुशकर्म किया कासर वडवली पुलिस टेशन के मुताबिक फरवरी 2019 से अगस 2021 तक राजभर अपने दोस्तों के साथ युवती का शोशन करता रहा और आखिरकार परिशान होकर युवती ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्च कराया है आरोपी नाला सुपारा के रहने वाले बताये गया है राजभर के दोस्तों के नाम का खुलासा नहीं हो पाया है क्योंकि महिला उनके नाम से परिचित नहीं है प्रदेश कॉंग्रेस प्रवक्ता सचिन सावन ने पत से इस्तिफा दे दिया है सूतरों के अनुसार पार्टी अध्धिक्ष सोनिया गांधी को लिखे पत्र में उन्होंने कहा कि वे चाहते हैं कि पार्टी उन्हें कोई और जिम्मेदारी दे बताया जा रहा है कि प्रदेश कॉंग्रेस अध्धिक्षा नाना पटोले ने अपने करीबी प्रवक्ता अतुल लोंधे को प्रदेश कॉंग्रेस का मुख्य प्रवक्ता बना दिया है इससे दुखी होकर सावत ने प्रवक्ता का पत छोडने की इच्छा पार्टी हाई कमान से जताई है दरसल प्रदेश अध्धिक्षा पटोले ने प्रदेश पदाधी कारियों के काम की जिम्मेदारी तय की है इसके तहट नाखपूर के अतुल लोंडे प्रदेश कॉंग्रेस के मुख्य प्रवक्ता बनाये गये है तो भाजपा से कॉंग्रेस में आये अमरावती के डॉक्टर सुनिल देश्मुक को पार्टी के विभिन प्रकोष्टो की जिम्मेदारी सौपी गई है सचिन सावन्त इसके पहले मानिक राव ठाकरे, अशोक चववान, मबाला साइब थोरात के प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्षर रहते प्रदेश प्रवक्ता की जिम्मेदारी सम्हाल चुके है मौजुदा प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्षा ना पटुले की टीम में भी प्रवक्ता बनाये गए थे पर अब पद से हटाने के कारण विनाराज है सूतरों का मानना है कि नाना पटुले की टीम में ऐसे एक अनेक चहरे है जो अन्य नेताओं से जूनियर है इसलिए बगावत हुई है क्रूज ड्रग्स पार्टी मामले में गिरफतार आरियन खान की जमानत आवेदन पर नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की विशिश अदालत शुक्रवार को अपना फैसला सुनाएगी इसके बाद तय होगा कि आरियन आगे भी जेल में रहेंगे या फिर उन्हें जेल से चुट्टी मिल जाएगी कई दिनों की लंबी सुनवाई के बाद विशिश अदालत के नयदिश वीवी पार्टिल ने 14 अक्तुबर 2021 को आरियन के जमानत आवेदन पर अपना फैसला सुरक्षित कर लिया था आरियन को 3 अक्तुबर 2021 को गिरफतार किया गया था फिलहाल वह नयाएक हिरासत में है और उसे भाय खलास्तित आर्थर रोड जेल में रखा गया है इससे पहले मेजिस्ट्रेट कोर्ट ने आरियन को जमानत देने से इंकार कर दिया था लहाजा आरियन ने विशच अदालत में जमानत के लिए आवेदन दायर किया है वरिश्ट अधिवक्ता अमित देसाई ने कोर्ट में आरियन की और से पक्ष रखा जबकि NCB की और से एडिशनल सॉलिसिटर जनरल अनिल सिंग ने अपना पक्ष रखा था श्री सिंग ने कोर्ट में सुनवाई के दोरान आरियन की जमानत का विरोध करते वे दावा किया था कि आरियन ऐसे लोगों के संपर्क में था जो अंतरराष्टिय स्तर पर ड्रक्स की खरीदी से जुड़े नेटवर का हिस्सा है प्रथम दुश्य जांच के दोरान इसके संकेत मिले हैं इस पहलो की विस्तार से जांच की जानी ज़रूरी है मानसुन वाबसी की घोशना के बाद देश के कई राज्यों में बारिश ने कहरड़ाया है उत्तराखन में भुसकलान से मुसिबत और बढ़ गई है बचा उवर राहत कार्य तेज कर दिया गया है मौसब विभाग ने और तीन दिन के लिए अलट जारी किया है उधर जम्मू कश्मिर में हाला ठीक नहीं है बहारी मजदूर घर जाने के लिए विवश है ट्रेनों में सीट नहीं मिल पा रही है लंबी वेटिंग लिस्ट बनी हुई है इस बिच परेशानी वाली खबर ये है कि भारतिय राष्टिय राजमार्ग प्राधी करन ने राष्टिय राजमार्गों के करोडो सड़क यात्रियों की सुविधा के लिए सुखद यात्रा मोबाईल एप शुरू किया था ये एप इच्छित लक्षे को पाने में विफल रहा इसे लेकर संसत की एक समीती ने उसकी खिचाए भी की है रहत भरी खबर ये भी है कि हमारे विग्यानी डेंगों के दवा बनाने में कामियाब हो गए है अब दवा का मेडिकल कॉलेज में ट्रायल किया जाएगा उधर रेलवे बोर्ड ने भारतिया रेलवे स्टेशन विखास निगम को बंद करने का आदेश जारी कर दिया है इसके बंद हो जाने के बाद अब स्टेशनों के पुनरविकास योजना पर जोनल रेलवे अमल करेंगे देश के इन पाच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ भारती या मोसम विख्यान विभाग ने आने वाले दिनों में देश के कुछ हिस्सों में भारी बारिश होने का अनुमान जताया है भारत के कई हिस्सों में मानसून की विदा होने के बावजूत दिल्ली उत्तराखन और केरल में बीते कुछ दिनों में भारी वर्षा हुई है दक्षिनी अरब सागर में बने एक निमन दबाव वाले क्षेत्र और बादल फटने की छोटी गटनाओ को इस बारिश के लिए जिम्मेदार ठहराय जा रहा है मौसम विभग की माने तो दिल्ली से लेकर उत्तराखन और केरल बंगाल में आज भी बारिश होगी आईमडी के मुताबिक अक्तुबर में राष्ट्रिय राजधानी 94.6 मिलिमीटर बारिश की गवाव बनी यह 1960 के बाद अक्तुबर में दिल्ली में हुई सरवादिक बारिश है इसके पहले यहाँ सितंबर में 1944 के बाद सबसे ज़ादा पानी बरसने का रिकॉर्ड बना था वही उत्तराखन को मुसलादार बारिश का सामना करना पड़ रहा है आईमडी के अनुसार उत्तराखन में अगले तीन दिन भारी बारिश का दोर जारी रहेगा वही उत्तर पस्चिम और मध्यभारत में इसकी तीवरता में कमी देखने को मिलेगी इस बीच बंगाल की खाड़ी से चलने वाली पूर्वी होवाओ के दोबारा मजबूत होने का अनुमान है इससे केरल को तीन से चार दिनों के लिए एक बार फिर बारिश से जूजना पड़ सकता है वहाँ जलस्तर में भारी बुरुद्धी के चलते दस बांधों के लिए रे डलर्ट जारी करना पड़ा है पुर्वी और पुरोत्तर भारत में भी भारी बारिश का अनुमान है जम्बू कश्मिर में हाली या अतंकी घटनाओं में मारे गए गैर कश्मिरी लोगों की हत्या से वहाँ रहने वाले खौप के साय में रहने को वीवश है जम्बू में हालात थोड़े सामन्ने जरूर है लेकिन कश्मिर की हालत ठीक नहीं है जम्बू से वाया दिल्ली लोटे यात्रियों ने बताया कि कश्मिर के हालात ऐसे हो गए है कि वहाँ रहने में डर लगने लगा है कश्मिर के सेब लोडिंग के काम से जूड़े श्रमी को ने बताया कि उनने छट के समय में बिहार आना था लेकिन स्टिती असामान्य होने की वज़ा से आना पड़ गया जान है तो जान है जिन्दगी रहने के बाद तो आदमी कही भी कमा खा लेगा अब डर की वज़ा से अपने गाव जा रहे है अब गाव में ही कमाएंगे खाएंगे जम्मू से बिहार आने वाली ट्रेनों में लंबी वेटिंग की स्टिती है जम्मू तवी से बकसर, आरा, पतना, मोकामा, क्योल के रास्ते हावडा जाने वाली शुन्य दो तीन तीन दो जम्मू तवी हावडा फेस्टिवल स्पेशल में अभी से नवंबर के पहले हपते तक टिकेट उपलब नहीं है इस ट्रेन में 21 सक्तुबर को 318 वेटिंग, 24 सक्तुबर को 236 वेटिंग, 25 सक्तुबर को 252 वेटिंग, 28 सक्तुबर को 257 वेटिंग, 31 सक्तुबर को 281 वेटिंग और 1 नवंबर को 308 वेटिंग है इसी तरह जम्मुतवी से हक्ते में दो दिन पटना आने वाली 0256 जम्मुतवी पटना फेस्टिवल स्पेशल भी फुल है भारतिय राष्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरण ने राष्ट्रिय राजमार्गों के करोडो सडक यात्रियों की सुविधा के लिए सुखद यात्रा मोबाईल एप शुरू किया था विभाग के दावे के मुताबिक एप पर यात्रियों को सफर के दौरान या पूर्व में राश्टी राजमार्गों के गड़े, डाइवर्जन, सडक हाथ से, टोल पलाजा की दूरी, दरे वर रियल टाइम डाटा आधिकी जानकारी मिल जाएगी इससे यात्रियों का सफर सुहाना और सुरक्षित बनेगा, हलाकि जमीनी हकीकत यह है कि सुखद एप के खराप प्रदर्शन से यात्री बहत दुखी है यह एप एनेचे आई द्वारा किये गए दावे के अनुसार, यात्रियों को राजमार्क के गड़े, सडक दुरगटना, यातायाज जाम, निर्मान कार्य के चलते डाइवर्जन, यात्री सुविदा, केंद्र, टोल पलाजा पार करने में लगने वाला समय, दरे, दूरी, आदी की जानकारी देने में विफल रहा है, सुखद यात्रा एप के खराब प्रदर्शन के चलते, यात्रियों ने अपनी प्रतिक्रिया अंक पाच में से 2.7 रेटिंग स्टार दिये है, इसमें एनेचे आई की दावे की पोल खुल गई है, संसत की एक समीती ने भी अपनी सोशल मीडिया सही राजमारगों के किनारे साइन बोड लगा कर किया जाना चाहिए, अभी तक डेंगू का कोई इलाज नहीं है, लक्षनों के आधार पर इसका इलाज किया जाता है, अब विज्ञानी डेंगू की दवा बनाने में काम्याब हो गए है, केंद्रिया ओशदी अनुसंदान संस्थान लखनों के विज्ञानियों को यह सफलता हाथ लगी है, अब दवा का मेडिकल कॉलेजों में ट्रायल किया जाएगा, इसमें आगरा का SN मेडिकल कॉलेज भी शामिल किया जाएगा, सूत्रों के मताबिक मरीजों पर दवा का क्लिनिकल ट्रायल करने की अनुमती भी मिल गई है। देश के 20 केंद्रों में 10,000 डेंगु मरीजों पर ट्रायल किया जाना है। इसमें GSVM, King George, Medical University, लखनों के साथ आगरा का SN Medical College भी शामिल किया जाएगा। हर केंद्र सव मरीजों पर दवा का ट्रायल करेगा। सूत्रों की माने तो मुंबई की एक दवा की लैब टेस्टिंग और चुहों पर प्रयोक के नतीजे सफल रहे है। कमपनी को Drug Controller General of India से Human Trial की अनुमती भी मिल गई है। सफलता मिलने के बाद यहां मील का पत्तर साबित हो सकता है। Railway Board ने भारतिय रेलवे स्टेशन विकास निगम को बंद करने का आदेश जारी कर दिया है। Railway Board ने यहां कदम वित्तम अंतराले की सिफारिश लागू करने की दिशा में उठाया है। वित्तम अंतराले ने एक रिपोर्ट में सिफारिश की थी कि सरकार निकायों को बं करके या विभिन्न मंतरालों के तहत कई संगटनों का विले करके उन्हें युक्ति संगत बनाया जाए। रेलवे बोर्ट द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि IRSDC जीन स्टेशनों का प्रबंदन करता है उन्हें संबंदी जोनल रेलवे को सोपा जाएगा। निगम आगे के विकास के लिए परियोजनाओ संबंदी सभी दस्तावेज भी जोनल रेलवे को सोप देगा। बता दे कि IRSDC का गठन मार्ज 2012 में किया गया था। लक्षित हत्याओं के पीछे भी पाकिस्तान का ही हाथ है। बीते दिनों आतंकियों के साथ मुटभेड में भारत के कई जवन शहिद हुए है। इस विच पाकिस्तान की माली हालत और खराब होने की खबर है। पाकिस्तान अब तक के सबसे बड़े आर्तिक संकट से जूज रहा है। उदर अमेरिका ने बांगलादेश में हाल ही में हुए हिंदू समुदाय पर हमलों की निंदा की है। सोशल मीडिया साइट फेजबुक पर इसलाम के खिलाफ कथित पोस्ट के बाद भड़की हिंसा के विरोध में धाका में अभी भी विरोध प्रदर्शन हो रहे है। तो आस्ट्रिलिया के पुर्वध दिग्गस बल्ले बास माइकल स्टेलर को घरिल हिंसा के मामले में लफतार किया गया है। हाला कि स्टेलर के मैनेजर सिन एंडर्सन ने मीडिया रिपोर्ट्स पर टिपनी करने से इंकार कर दिया। बड़ी खबर ये भी है कि फेस्ब हैं कि जम्मू और कश्मिर में गैर मुस्लीमों की लक्षित हत्याओं के पीछे भी पाकिस्तान का ही हाथ है। जम्मू कश्मिर में लक्षित हमलों के पिछे साजिस के अलावा पाकिस्तान आतंकी खेप भेजने के लिए अपनी स्पेशल सर्विस ग्रूप को आगे कर रहा ह जिस तरह से पूंच और राजवरी के इलाकों में मुढ़भेड हुई है उसे देखते वे माना जा रहा है कि आतंकियों की मदद पाकिस्तान आर्मी का स्पेशल सर्विस ग्रूप कर रहा है बता दे कि अफगानिस्तान के पंजशिर घाटी में भी पाक के इसी SSG कमांडों ने तालिबान की मदद की थी घाटी में सुरक्षा वलों के सगन ऑप्रेशन की चलते आतंकी गुट पुरी तरह पस्त न पड़े इसके लिए पाक कमांडों आतंकियों को हर तरह से मदद दे रहे है विदेशी खूफिया सुतरों ने कहां कि पूँच में जिस तरह से भारतिय जवानों को नुकसान हुआ है उसे देखते वे साफ है कि पाक सेना के प्रशिक्षित जवान आतंकियों के साथ है दरसल पूच का इलाका एलोसी के पास के घने जंगलों में 10 किलोमिटर की दूरी पर है विदेशी सुतरों ने कहा है कि भारत 1965 की जंग के बाद से आज तक भिम्बिर गली, मेंडर, मनकोट, बालाकोट और केजी सेक्टर के इलाकों में फाइदे की प्रभाविस्तिती में रहा है बिते दिनों इसी जगह पर आतंकियों के साथ मुटभेड में भारत की कई जवान शहीद हुए नया पाकिस्तान का वादा कर सत्ता में आये इमरान खान ने पडोसी मुलक का बेड़ा गर्ग कर रखा है पाकिस्तान अब तक के सबसे बड़े आर्थिक संकट से जूज रहा है इस आर्थिक संकट से उबरने के लिए आतंकियों को पनहा देने के लिए जाने जाने वाले पाकिस्तान को 51.6 अरब अमेरिकी डॉलर की बाहरी मदद की जरूरत है मालूम हो कि हाल ही में विश्वा बैंक की एक रिपोर्ट में बताया गया था कि पाकिस्तान विदेशी कर्जे में डूबे टॉप 10 देशों की सूची में शामिल हो गया है इस रिपोर्ट में बताया गया है कि अब पाकिस्तान डेबिट सर्विस संस्पेशन एनिशियेटिव के दायरे में आ गया है इसका मतलब यह हुआ कि पाकिस्तान पर अब इतना विदेशी कर्ज हो चुका है कि उसे अब उधार नहीं दिया जा सकता विश्व बैंक की रिपोर्ट कहती है कि पाकिस्तान का विदेशी कर्ज 8 फिजदी बढ़ा है इसी साल जून में एक रिपोर्ट आई थी जिससे पता चला था कि इमरान सरकार ने विश्व बैंक से 442 मिलियन अमेरिकी डॉलर का कर्ज लिया था पाकिस्तान को कर्ज देने वाले विश्व बैंक और एशियन डेवलोप्मेंट बैंक भी है इन वैश्विक कर्जदाताओं की मदद से पाकिस्तान की मुलभुद जरूरतों को पूरा किया जाता है ये कर्जदता एजंसी आगे चलकर पाकिस्तान की रेटिंग को और कम कर सकती है अमेरिका ने बांगलादेश में हाल ही में हुए हिंदू समुदाय पर हमलों की निन्दा की है इस बिच राजधानी ढाका में हिंदूों के खिलाफ हिंसा के विरोध में प्रदर्शन जारी है सोशल मीडिया साइट फेस्बुक पर इसलाम के खिलाफ कथित पोस्ट के बाद भड़की हिंसा के विरोध में ढाका में विरोध प्रदर्शन हो रहे है बांगलादेश में दुर्गा पुजा के दोरान राजधान इढाका समेत अन्य शहरों में पुजा पंडालो, मंदिरों और हिंदू अलपसंख्यकों के हिलाफ हिंसा हुई थी हालंकि सरकार ने इससे पहले इस तरह के हमले को लेकर चेतावनी जारी की थी बावजुत इसके हिंदूों के घरों को निशाना बनाया गया हिंसा के बाद सयुक्तर राष्टर ने बांगलादेश सरकार से इसे रोकने के लिए कारवाई करने का अग्रह किया है सयुक्तर राष्टर ने कहा है कि बांगलादेश में अलपसंक्यक हिंदू उपर हमले उसके सविधान में निहित मुल्यों के खिलाफ है UN ने कहा कि प्रधान मंत्री शेख हसीना की सरकार को घटनाओ की निश्पक्ष जांच सुनिश्चित करने की जरूरत है बांगलादेश में सयुक्तर राष्टर की रेजिडेंट कोरडिनेटर मिया सिप्पो ने कहा बांगलादेश में हिंदू उपर हालिया हमले सोशल मीडिया पर लगातर किये जा रहा है अबद्रभाशा का प्रयोग सविधान के मुल्यों के खिलाफ है और इसे रोगने की जरूरत है औस्ट्रिया के पुर्वत दिग्गज बल्लेबाद माइकल स्टेलर को घरेलू हिंसा के मामले में गिरफतार किया गया है औस्ट्रिया ही मीडिया ने इसकी जान करी दी सेल्टर के मैनेजर सीन एंडर्सन ने मीडिया रिपोर्ट्स पर टिपड़ी करने से इनकार कर दिया है न्यू साउथ वेल्स पुलिस ने कहा है कि उन्होंने पिछले हफते घरेलू हिंसा के एक मामले की जान शुरू की है डिटेक्टिव मैनली में एक घर में गए और सेल्टर से बात की उसके बाद उन्हें गिरफतार कर मैनली पुलिस टेशन ले जाया गया सेल्टर ने ऑस्ट्रिया की तरफ से 1993 से साल 2001 तक खेला पिछले बही ने सेवन नेटवर्क की क्रिकेट कमेंटरी टीम से उन्हें हटा दिया गया था तिन साल के करार के बाद उन्हें हटाया गया था 51 साल के सेल्टर ने ऑस्ट्रियाई प्रधान मंत्री स्टॉक मौरिसन के खिलाब सोशल मीडिया में टिपणी की थी इस पर काफी विवात खड़ा हुआ था IPL के पहले हाफ के दोरान COVID महामारी के कारण भारत से उस्ट्रिलिया में लोटने पर पाबंदी लगाई गई थी इससे नाराज होकर स्ट्रेलर ने कहा था कि मौरिसन के हाथों में खून है इन सब के बाद माइकल्स ट्रेलर ने इस पुश्टी करन दिया था लेकिन साथ ही कहा था कि वहां किसी भी चीज के लिए माफी नहीं मांगेंगे तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही आप से कल फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए VKB News, Namaskar